आज से कई हजार साल पहले हमारी धरती भयानक और हिंसक जानवरों से भरी पड़ी थी। चारों तरफ डायनासोर और उनके ही जैसे कई विशाल जानवरों का राज था। उसी समय आज से लगभग दस लाख साल पहले आज के आधुनिक Sloth के पूर्वज भी इस धरती पर मौजूद थे, जिनको जाइंट ग्राउंड Sloth कहा जाता था। जाइंट ग्राउंड Sloth का कद लगभग हाथी के आकार जितना बड़ा हुआ करता था। आज पूरी दुनिया में Sloth के करीब छह जीवित प्रजातियां मौजूद हैं, जो कि एक डाल से दूसरे डाल पर कूदने में माहिर होते हैं। इन Sloth को दुनिया का सबसे आलसी प्राणी कहा जाता है। Sloth की जमीन पर चलने की रफ्तार तीन मीटर प्रति मिनट होती है। Sloth छोटे और मध्यम आकार का स्तनधारी प्राणी है, जो हमेशा पेड़ की डाल से लटके रहते हैं। आज Sloth पूरी दुनिया में सिर्फ दक्षिण और मध्य अमेरिका के जंगलों में ही पाए जाते हैं। यह अपने जीवन का नब्बे परसेंट समय ऊंचे पेड़ की डालियों पर ही बिताते हैं और पेड़ से नीचे सिर्फ तभी आते हैं जब मल त्याग करना होता है। एक वयस्क Sloth की लंबाई साठ से अस्सी सेंटीमीटर तक होती है और इनका वजन चार से सात किलो के बीच में ही होता है। यह एक बार में तीस ग्राम से ज़्यादा पत्तियां नहीं खा सकते हैं और इसको पचाने में Sloth को लगभग तीस दिन का समय लगता है। Sloth पेड़ पर लटकते हुए सो जाते हैं और दिन में पंद्रह से बीस घंटे तक सोते हैं। Sloth अपने सिर को दो सौ सत्तर डिग्री तक घुमा सकते हैं। ज़्यादातर Sloth का शिकार तभी होता है जब वे मल त्याग करने के लिए पेड़ से नीचे उतरते हैं, क्योंकि वे तेज गति से भाग नहीं सकते हैं। Sloth के दुश्मन में सांप, जैगुआर, शिकारी पक्षी और अन्य जंगली बिल्लियां शामिल है। I U C N red list के मुताबिक Sloth के छह जीवित प्रजातियों में से दो प्रजातियां खतरे में हैं और उन पर विलुप्त होने का खतरा बना हुआ है। इसका मुख्य कारण जानवरों का गैरकानूनी व्यापार है। तो दोस्तों, यह थी दुनिया के सबसे आलसी जानवर Sloth के बारे में जानकारी। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।